पाठ ग्यारह कदम्ब का पेड़ यह कदम्ब का पेड़ अगरमा होता यमना तीरे मैं भी उस पर बैठ कनहया बनता धीरे धीरे ले देती यदी मुझे बासूरी तुम दो पैसे वाली किसी तरहा नीचे हो जाती यह है कदम्ब की डाली तुम्हे नहीं कुछ कहता पर मैं चुपके चुपके आता उस नीची डाली से अम्मा उंचे पर चड़ जाता वहीं बैठ फिर बड़े मजे से मैं बासूरी बजाता अम्मा अम्मा कहे बंसी के स्वर में तुम्हें बुलाता सुन मेरी बंसी को मा तुम इतनी खुश हो जाती मुझे देखने काम छोड़े कर तुम बाहर तक आती तुमको आता देख बासूरी रख मैं चुप हो जाता पत्तों में चुप कर धीरे से फिर बासूरी बजाता गुस्सा हो कर मुझे डाटती कहती नीचे आजा पर जब मैं ना उतरता हस कर कहती मुन्ना राचा नीचे उतरों मेरे भाईया तुम्हें मिठाई दूंगी नए खिलोने माखन मिसरी दूध मलाई दूंगी मैं हस कर सबसे उपर की टहनी पर चड़ जाता एक बार मा कहे पत्तों में वहीं कहीं छिप जाता बहुत बुलाने पर भी माँ जब मैं ना उतर कर आता तब मामा गार दे तुम्हारा बहुत विकल हो जाता तुम आचल पसार कर अम्मा वहीं पेड के नीचे इश्वर से कुछ विनती करती बैठी आखे मीचे तुम्हें ध्यान में लगी देख मैं धीरे धीरे आता और तुम्हारे फैले आचल के नीचे छिप जाता तुम घबरा कर आख खोलती फिर भी खुश हो जाती जब अपने मुन्ना राजा को गोदी में ही पाती इसी तरह कुछ खेला करते हम तुम धीरे धीरे मा कदंब का पेड़ अगर यह होता यम ना तीरे अपना इंडिया गोल्डन बुक्स का दिवाना पढ़ाई हो जो करनी जरा भी ना घबराना गोल्डन बुक्स को अपनाना अपना इंडिया बुक्स का दिवाना